साथियों जहन कैसे हैं आप उम्मिद है आप बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाय भी बहुत अच्छे से चल रही होगी आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ECHS के जरिये निकाली गई नई vacancies के बारे में हैं यह vacancies किस के लिए हैं यह vacancies कितनी हैं और यह इन vacancies की educational qualification क्या क्या है और ECHS होता क्या है यह किन को जॉब देता है कौन लोग इसने अप्लिकेशन्स लगा सकते हैं सबी चीजों पर हम लिए रही बात करने वाले हैं वीडियो बहुत ही जादा इंटरस्टिंग है चुकि ECHS की यही वेकंसी नहीं है जिर्फाजी चुकि इसके अंदर आते हैं बहुत सारे फोंग उन सभी में वेकंसी आती रहती है तो अगर आच ये वीडियो अगर आप देखते हैं तो इससे रिलेटेड जितनी भी वेकंसी होंगी मैं आपकी अपडेट इस पर इडालता रहूंगा और आपको भी जानकारी मिल सकती है आप खुद भी उसके सर्च कर सकते है ठीक है चलिए आई शुरू कर लेते हैं ये होता होगा कि ये जॉब क्या है आईए उसकी बादता लेते हैं सीदे सीदे पहले सो देखे एसी एचस न्यू वेकंसी दोजार चॉपिस जो की मैंने आपको गोड़ पर लिख करके दिखा हुए अब इसका फुल फॉर्म क्या है वो भी मैंने लिखा हुए एक्स सर्विसमे Contributory Health Scheme होती है इसका फुल फॉर्म क्या है एक्स सर्विसमें Contributory Health Scheme होती है ये एक स्कीम का प्रजेक्ट है इसके अंतरगत जो Dependers होते हैं उनको लिया जाता है For Example कि कहीं मैंने जॉप की हुई है सेवा दी हुई है अपनी और उसके बाद अगर मैं Retire हुआ हूँ तो मुझे मैं जिस पर Depend हूँ तो वो भी आगे बढ़ पाए और मुझे ख्याल कर पाए तो ऐसी स्कीम के तहट इस तरह की स्कीम काम करती है तो मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि E.C.H.S क्या है उसके बाद इसमें कितनी वेकिंसीज हैं क्या डीटेल है जल्दी बात कर लेता हूँ अभी क्या करेंग आप सब्टैटल लगा देजेगा ताकि मैं अपनी चीज़ आपको पढ़ए अपने टैप से पढ़ए आपको बता रहा हूँ और इसके बाद आप सब्टैटल लगा लेंगे तो आपको खुद दिखाए देगा क्या है ठीक है सबसे पहले अगर आप कोशन मुझसे पूछते हैं कि ECHS क्या होता है तो कि ECHS जो क्या होता है कि एक हेल्थ स्कीम जैसे भी मैंने आपको बताया यह जो स्कीम है भारत सरकार के जरीए 30 दिसम्मर 2002 को लांच की गई थी इसमें पेंशन धारत और उनके जो डिपेंडर्स हते हैं आश्रित रहते हैं उनके एक मेडिकल स्कीम होती है इस स्कीम के अधीन पूरे भारत वर्ष में 427 पॉलिकली क्लीनिक्स हैं यह अंडरलाइन करने वली बात है मैं आपको यहां पर समझाने जा रहा हूँ कि यह जो स्कीम होदे एसी एचेस इस ना तो इसमें अलग-अलग जितने भी इंडिया भर में जितने भी इसकी फिर्म्स हैं उसमें जॉब्स भी आती रहते हैं यहां दो तरह की जॉब्स हैं एक तो इसमें गॉर्मेंट ऑफिशल की भी इसकी जॉब रहती हैं उसमें कॉन्टाक बैसिस की भी रहती हैं तो उसी के कुछ अंच मैं आपको यहां पर आज बताने वाला हूँ उससे रिलेटेड जॉब के बारे में बताने वाला हूँ यह जल्दी से शुरू करते हैं देखें है क्या कि अगर हम बात करें इसम हैं तो कौलिफिकेशन आपको देखने को मिल रही है एट पास टेंथ ट्वेल्थ पास अगर आप हैं मेडिकल डिग्री है आपके पास तो यहां पर आप कौलिपाई कर पाई लेगा अच्छा कौन-कौन सी पोस्ट है वो देख लीजिए पोस्ट है मेडिकल ऑफिसर्स डें से हो रही है तो यह अप्लाई देख लीजिए यह सब आफ्लाइन मोड पर है और आप जाकर इसके ऑफिशल वेबसाइट पर जाकर वहां से फॉर्म ले सकते हो बता से जैसा भी मैंने आप से बताया तो यह है कि बहुत अलग-अलग फॉर्म है तो स्टेट वाइज डिस्ट दिन बचते हैं अब अप्लाई करने के इसमें क्या होता है रिटेन एक्जाम नहीं होगा वाक इन इंटर्वीव है मतलब आप जाईएगा और सीधी भरती है कोई एक्जाम नहीं होने वाला सिर्फ इंटर्वी होगा डॉक्मेंट चेक होंगे आपके सेलेक्शन हो जाएगा अफिशल वेबसाइट क्या है www.echs.gorman.exe पे जाएंगे आपको डीटेल यहाँ पर मिल रहे हैं अच्छा यह जॉब का लोकेशन क्या है मैं आपको बता दू जॉब का जो लोकेशन है वो आयोध्या रीजिन के आसपास के इलाकों में है जैसे गोरक पुरुवा, सुल्तान ले लेते हैं कितनी पोस्ट है तो देखें मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है निकली हूँ यह दो अगर सेलरी के यहाँ पर बात करें तो सेलरी है 75,000 रुपए बी डी एस, अचाया, म। एम बी एस की जो वेकेसी नेकली है उसमें पांच साल का vive experience मांगा है वो dental officer मांगा है दो जॉब्स हैं उसकी उसकी 75,000 अगर आ्म बात करें यहाँ पर लैब technician की तो उसकी भी दो जॉब्स है और यहाँ पर डिप्लोमा मांगा है बीस्टी में हो डिप्लोमा हो या तो आपने बीस्टी की हो बाइलोजी से इसमें 28,100 रुपए सेलरी है फिर अगर बात के फार्मासिस्ट की तो 10 प्लस 2 किया हो फार्मासिस्ट हो आप और 5 साल का आपका एक्सप पर 8 स्टेंडर्ड आपका मांगा है फीमेल एटेंडेंस जो है आपकी दो जॉब है 16,800 इसकी भी सेलरी होगी इसमें आप से खाले ही मांगा गया है कि आपने कहीं न कहीं experience लिया हो 5 साल और आप लिट्रेट को पढ़ना लिखना जानते हों सफाई वाले की अगर हम बात करे हैं तो इसमें तीन जॉब हैं सबसे जादा जॉब इसी की है 16,800 इसकी और इसमें भी लिट्रेट मांगा है आप पढ़े लिखे हों और आप 5 साल की experience हो आपके पास तो आप टोटल देखते हैं तो यह पर 14 vacancies बनती हैं और यह आपको जॉब दिलाती है उत्तरवदेश में आयवध्या रिजन के आप पास अयवध्या सुल्तान पूर गोरक पूर इस तरह तीक है अब आप पूछ रहे होंगे कि इसमें टोटल पोस्ट कितनी है तो टोटल पोस्ट मैंने भी आपको बताई यह काउंट अगर आप करते हैं तो 14 पोस्ट बनती है जाकर कितनी 14 के बेसिस पर जाकर यह आप पर सेलेक्शन ले सकते हैं अब यह आप उसको फॉर्म को जब भरेंगे तो वहां डीटेल आ जाएगी मिनिम्मम एक साल का तो होता ही है तो अगर आपके पास यह एलिजिबिल्टी है तो आप चुप है इसमें फॉर्म भर सकते हैं और बही रब पाक एसी एचस की और भी डीजन की उसमें और भी वेकंशी जैसे ही आती हैं उसका मैं आपको वीडियो बनाकर जरूर दूँगा तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही किसी भी तरह की कोई पैरी हो डाउट हो तो आप कॉमेंट बॉक्स में अपना कॉमेंट छोड़ सकत तो वीडियो कैसा लगा अपना राय जरूर दीजिए का कॉमेंट में किस तरह की जॉप्स की आप उमीद कर रहे हैं क्या आप चाहते हैं तो कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हैं उसका वीडियो या उसका सरेगार्डिंग कुछ भी चीज़ होगी तो मैं बताने की जरूर को कुमें इले में तेहीं नेक्स वीडियो में